काईले पुणा पाइस आगे कोछी हामी प्रेस प्ली प्लाउत गरे रहा हमी अध्यन को लाई पॉल जी लाई आले जान देख भागाच्छाँ अब बिसेस जानकारी लिएर आपस्तित भायका शां र अभिनेता पॉल साहका शंदरवबमा यह जानकारी केंदरित छा र यह खास गरी अविनेता पॉल साहा को मुद्धा की भयो भन्ने संदर्व मा यहार वलाई जान कारी सा तियुबंदा अगाडी मो केही समय अगाडी साता दिन अगी मातर है तनहों पुगे को थी जान से अविनेता पॉल साहा संग कुराकानी भयो आमरो टीम को केंदर मोशन को तंदुरुस्त रहाएको रो आफुले नियाय पॉने कुरामा विश्वस्त रहाएको कुराशें हामी संग को कुराकानी मा दोहरेवनु भाको थियो रो त्य समंदी अपडेट्स त मैली यह सगी गरी पनी सगी कुछ रो खास गरी यानला फेरी पनी बननु पर दाहेरी प वेट पनी गेन गरनु भाको जस्त देखिन थियो रो वहाले पनी बननु भाया कि महले दुचार केजी वेट पनी गेन गरे बनेर बननु भा थियो रो खास गरी वहाले जीम गरी रहेको भाय रो सारे रिक रूप मा सुगठित मा देखिनु भाया को थियो रो बांकी कुरा रो चैने के कॉछोबहरा ह्धार अक सब्सक्रांinté । राखनु भायको थीव रा हमिले उना संग लामु कुराकानी गरें, तिसपस्च चाइब फेरी चाइब उना संग खास कुराकानी भायको थाइन, अबने ता पल्साहा संग को तियो बहेट पस्चाइब अब चाई यान लाई जानकारी गरवन पर दाहेरे चाई आज जुन अभेनेता पल साहा को तनहुजिला अदालत को जुन मुद्धा थियो तियो संद्रभव मा पेसी तो किये को थियो रो आज को पेसी चाई सरे को चाई सरकारी वोकेल आज़ेवक्ता को अनुपस्तिति मा आज़को पेशी सरेको बन्य जानकारी छें हामिलाई बरिष्ट अदिवक्ता कमला मोहन वागलेले जानकारी गरना भायकोछा जो चाहिए अविनेता पॉल्साहको तर्फबाट अईले लीडिंग अडबोकेड उनुँँछ जसले चाहिए शप्पे कुरायारू लीड गरे रहले अविनेता पॉल्साहको तर्फबाट मुद्धा लड़ी रहनु भायकोछा और उवाँ संगा यसागी बिविन्न चरण माँ पनी आमीले कुराकानी गरी रहा के थियूं और उवाँरूले पटक-पटक हामी विश्वस्त सहूं कि अविनेता पॉल्साहले नियाय पाउने शन भने रहा को संदरबा पनी छा जाहां सम्मा नाबालिक गाईकाले आफनो बयान फेरी सकेको संदरबा मा नोबलपूर जिल्ला अदालत बाट योड़ा फरक्खाल को फईशला आयो रेप केस मा खासगरी क्लिंचेट नहीं दियेको पन्ना मिल्छा यानिके सफाई दियेको अभिनेता पॉल्साहलाई यादे पी बाल यौन दुरुपयोग को संदरब अथवा जिल्लाको फईशला खारेजगरी पॉंग बने रा उच्छा जाने प्रक्रिया पने लगभग अभ शुरू भायको पन्ने को राचें हामिलाई जानकारी प्राप्त भायको सा दर्शक्रिन अभगोक्रम मा हमी अभिनेता पॉल्साहा का तर्फ बाट मुद्दा लडी रहेका लीडिंग अड्बुकेट कमला मोहन वागले लाई संपर्क गरने शोंग वहाँ बाट थब जानकारी लेने शोंग के कोसो भाय रहेको सा यो मुद्दा कोसरी अगारी बढ़ अब निर्वाजन पस ही नहीं हो यो पेशी चर ने? अब लव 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 निर्वाजन पचीन हुँच वड़गे लव निर्वाजन को चाप वन विस्तारी बढ़े गाथ है आजयो आजयो अब ढइल्बाड़ा णो को, पष्वाफिस गंडिष वद में भुदू है,दाल बलागटव क हम आतला है। श्यूले मभीषोले क सब्सक्विए तर्म भीड़ जांुछ, अब लुए पष्यू पर नरवाथाञा негоनी सीधों representing 나면 जाने बनने को रोचें कथी को सत्य हो शर्ड? नमलपुर्पू को पुड़ाचा थावन आली परी समय लाइए वागी त्यावटावन लाइए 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 परी सत्हिं को सत्यार शा की को सत्यार के मि की देंचेंगे वनी परी सिंध्यार के वागी वागी प्हाए भिग्यल्याटाे़के दर्शक्रिण वाउन उन्थियो अभिनेता पॉल्सा का तर्फ बाच अहिले जुन यो मुद्धाच तेसको न्यत्रित्व गरी रहनु भाएका बरिष्ट अधिवक्ता कमला मोहन वागले वाँ संगा आमिले बिगत लाम समय देखी खासगरी अभिनेता पॉल्सा को मुद्धाको संद्रवब मां अपडेट्स लीने रहे का शूं रो याले था पाई नहीं आलनु भाए निर्भाचन का का कारण निर्भाचन मा जुन बेश्टता उन्छा तेसका कारण निया दिवक् समय उपलब्दगरावन नसक एको ब्यहरा सहीत को चाई पत्र पढ़ावनु भाए पाछी अईली ततकाल का लागी जुन आजका लागी तोकी एको पेशी थियो तियो पेशी सारे गोछा अब मंसिर को दस गते बंदा यता वही ना कि मंसिर को दस गते बंदा उता पेशी त जोकी नेशा तेस पस साथ चाई तनहु जिल्ला अदालत मा जुन मुद्धा दर्ता भाएको अबिनेथा पॉल सहा का बिरुद्धमा जब्रजस्ति करनीको त्यो संदर्भ मां अंतिम सुनवाई होनेशा त्यो सुनवाई बंदा अगारी नैपनी जुन नवलपुर जिल्ला अदालत बाट युटा फैसला भाएको छा त्यो फैसला का संदर्भ मां चित्त नभुजेको बंदे उच्छ अदालत जानशकने संभावना चैं रहेको त्यो फैसला को पूर्ण पार्ठ अध्धेन का लागी चैं अभिनेथा पॉल सहा का पठाई येको बन्नेको रापनी ह हामिलाई बरिष्ट अधिवक्ता कमला मोहन वाग लेले जानकारी गराणु भायको शा आजो को यो वीडियो सामगरी येति नहीं यहार वोलाई हामी थप अपडेट्स दिदेने जाने शाँ ये संदर्भव मां रो हामी सत्य तत्य निस्पक्षय र संतुलित तावरले ये स समाचार जानकारी प्रस्तूत गरी रहे कासों र योक्रम ले आगामी दिन मापनी नेरंतर ता पौने नीशा